नाजरीन आजाब वियेसेम प्राइम में आपका खेर मक्तम हैं देश और दुनियाई के ताजा समाचारों के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें आपके लिए आज हम लिकर आए हैं एक खास रिपोर्ट देश के प्रधान मंत्री का सपना था कि 2022 से पहले हर भारतिये के पास अपना घर हो और इसी के चलते प्रधान मंत्री आवास योजना का आरंब गया था 2017 से ये योजना जारी की गई लोगों ने आवेतन किये पैसे भरे और अपने घरों की परतिक्षा करने लगे अमरावती महाराश्ट्री के जानी मानी सिटी है यहाँ पर भी परधान मंत्री आवास योजना का काम बड़े जोरोशोर से शुरू हुआ दोस्तों जो तस्विरे आप देख रहे हैं ये हैं परधान मंत्री आवास योजना के अमरावती तार खेड़ा परिशर की तस्विरे यहाँ पर काम शुरू हुआ लगभग देड़ साल पहले लेकिन सिवाए चंद कालमों को खड़े करने के कोई काम आगे नहीं बड़ा एक बहुत बड़ा गड़ा खोद की चार महीनी से शोड़ दिया गया इसमें लाखों रुपिय का लोहा सेंट्रिंग ये सड़ रही है बालिशानी के बाद में तालाप जैसा बन जाएगा इसका हैं यह रखे हुए हैं और कहीं कोई सेकूरिटी का इंतजाम नहीं है अगर यहां पर बारिश में पानी यहां होनी के बाद कोई नुकसान होता है तो इसका जिम्मेदार काउन रहेगा जो लोहा भीग रहा है यही अगर परधान मंत्री आवास योजना में लगाया जाएग तो बिल्डिंग का काम कितना अच्छा होगा आप इसका अंदादा लगा सकते हैं यहां पर दो मैनी से किसी भी अधिकारे ने कोई विजिट नहीं की है ना यहां पर ठेकेदार का कोई आत्मी आया ना यहां इंजिनियर नदर आता है और नहीं मनपा परशासन के तरफ से को यहां पर एकार चक्कार लगा कर देखें कुछ जनपर्धिनिदियों को अगर धार्मिक गती विदियों से फुरसत मिल गई हो तो वो भी यहां पर देखें कि जनता के लिए क्या-क्या सोईधाय मिल रही हैं जनता के कितने काम हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं हम आशा करते हैं इस न्यूस के बाद शायद कोई जनपरती नी थी या कोई अधिकारी यहां का दावरा करेगा और इस काम को गती मिलेगी और परधान मंतरी का जो सपना है 2022 के पहले लोगों को घर लेने का शायद उसे पूरा करने में ये लोग अपना कुछ योगदान देंगे। देखते रहें VSM प्राइम